Hello friends, welcome to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ एक बहुत ही इजी सा knitting PATTERN. इस डिज़ाइन को आप किसी भी प्रोजेक्ट पे अप्लाई कर सकते हो। इसे आप ladies sweater, gents sweater, baby project, girls top में, लेडीज़ कार्डिगन पे, किसी भी प्रोजेक्ट पे आप इसे अप्लाई कर सकते हो। केवल चार सिलाई में ये डिज़ाइन बनता है, यानी कि फोर रो का ये रिपीट पैटर्न है। डिज़ाइन को बनाने के लिए हमने फंदे सिक्स के मल्टीपल पे लेने हैं, यानी कि छः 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 करके हमने फंदे लेने हैं। लास्ट में हमने चार फंदे एक्स्ट्रा डालने हैं, ठीक है। ये देखिए इसकी बैक साइड, उल्टी तरफ से ये ऐसे दिखाई देता है और ये इसका राइट साइड है। तो चलो फटाफट से इसे बनाना शुरू करते हैं। तो ये देखिए इस पे मैंने डाले हैं बाईस फंदे, छः छः फंदे मैंने इस पे तीन बार डाले हैं, छः छः दूनी बारह, छः तीन अठारह, प्लस मैंने चार फंदे और ऐड किए हैं। तो इस तरह से टोटल ये बाईस फंदे हैं, ठीक है। पहली सिलाई बनाएँगे हम सीधी तरफ से, फर्स्ट रो राइट साइड, चार सिलाई का डिज़ाइन है, चारों सिलाइयाँ आप ध्यान से देखिएगा। पहला फंदा स्टिच ऐसे स्लिप करेंगे इस तरह से, पहली सिलाई सीधी तरफ से, ठीक है। पूरा सीधा सीधा बनाएँगे। किनारे के फंदे को हमने स्लिप करना है, अगर आप चाहो तो सीधा बुन भी सकते हो उसे स्टिच को। इसके बाद पूरी सिलाई सीधी सीधी बना के इसे कंप्लीट करेंगे। इस तरह से इसे पूरा सीधा सीधा बनाना है। सिलाई पूरी सीधी सीधी बना लेने के बाद दूसरी सिलाई आएगी उल्टी तरफ से। पहला फंदा उल्टा उतारेंगे, इसके बाद पूरी सिलाई उल्टी उल्टी बनाएँगे। तो इस तरह से हमने पूरी सिलाई उल्टी उल्टी बनानी है, उल्टी तरफ से दूसरी सिलाई। सेकेंड रो पूरा उल्टा बना लेने के बाद थर्ड रो आएगी हमारी राइट साइड से। तीसरी सिलाई सीधी तरफ से, पहला फंदा एस स्टिच से स्लिप करेंगे, इसके बाद दो फंदे सीधे बनाएँगे, एक और दो। अब देखिए तीसरा फंदा जो ये है, इस तीसरे फंदे के एक, दो और तीन, तीन होल नीचे, ये जो तीन छेद दिखाई दे रहे हैं, एक दो तीन, तीन होल नीचे यहाँ पे हमने सिलाई डालनी है और एक बड़ा सा लूप यहाँ से इस तरह से बनाना है, ठीक है। इस तरह से इसे हम लूज बनाएँगे। इसके बाद दो फंदों का एक फंदा करना है, इस तरह से आगे से सिलाई डाल के दो फंदे का एक फंदा यहाँ पे करेंगे ऐसे, ठीक है। एक बार फिर से दो फंदों का एक फंदा करेंगे, पहले फंदे को पलट के रखेंगे इस तरह से, फिर दो फंदों पे सिलाई डालेंगे और इसे बैक लूप से बना देंगे ऐसे। अब देखिए जो ये फंदा इधर वाला था, दूसरा फंदा यहाँ पे, इस फंदे के नीचे एक दो तीन, तीन छेद, तीन होल नीचे हम यहाँ पे सिलाई डालेंगे और एक यहाँ से लूप बनाएँगे बड़ा सा ऐसे। तो इस तरह से देखिए एज को छोड़ के यहाँ से लेके यहाँ तक ये छह फंदों का डिज़ाइन है, इसी को ही हमने रिपीट करना है थर्ड रो में, ठीक है। दो फंदे सीधे बनाएँगे, तीसरे फंदे के एक, दो, तीन तीन होल नीचे हमने यहाँ पे सिलाई डालनी है और एक बड़ा सा लूप यहाँ पे बनाएँगे इस तरह से और दो फंदे का एक फंदा करेंगे। आगे से बुनते हुए दो का एक, फिर दो का एक करेंगे, पहले फंदे को पलट के इस तरह से रखेंगे और दो फंदों पे सिलाई डाल के बैक लूप से इस तरह से बना देंगे। जो ये दूसरा फंदा है, इस फंदे के एक, दो, तीन होल नीचे हमने सिलाई डालनी है तीसरे होल में और एक बड़ा सा लूप यहाँ पे निकालना है। यहाँ पे हमारे दो डिज़ाइन कंप्लीट हो गए हैं। फिर से देखिए, दो फंदे सीधे बनाएँगे, तीसरे फंदे के तीसरे नंबर के होल पे सिलाई डालेंगे और एक बड़ा सा लूप यहाँ से बनाएँगे इस तरह से। फिर दो फंदों का एक फंदा करेंगे आगे से सिलाई डालते हुए ऐसे। फिर दो फंदों का एक फंदा करेंगे, पहले फंदे को पलट के दो फंदों पे सिलाई डालेंगे और बैक लूप से इसे इस तरह से बना देंगे। फिर इस दूसरे फंदे के तीसरे नंबर के होल पे सिलाई डालेंगे और एक बड़ा सा लूप यहाँ से इस तरह से बना देंगे। तो यहाँ पे हमारे तीन डिज़ाइन कंप्लीट हो गए हैं। तो ऐसा करते करते लास्ट में हमारे तीन फंदे बचेंगे, तीनों को हम सीधा बनाएँगे। दो फंदे डिज़ाइन के हैं, एक फंदा स्टिच है, इसे भी सीधा बनाएँगे। तो देखिए तीसरी सिलाई हमने यहाँ पे इस तरह से बनानी है। अब देखिए चौथी सिलाई उल्टी तरफ से, पहला फंदा स्टिच है, इसे उल्टा उतारेंगे। इसके बाद सारे फंदे हमने उल्टे उल्टे बनाने हैं। पूरी सिलाई उल्टी उल्टी बना के इसे कंप्लीट करेंगे। तो चौथी सिलाई यहाँ पे मैंने यहाँ पे बना दी है। अब देखिए डिज़ाइन हमारा सीधी तरफ से ये डल चुका है। जब हम इसे थोड़ा और बनाएँगे तब ये डिज़ाइन हमारा दिखाई देगा। एक बार फिर से बना के दिखाती हूँ। फर्स्ट रो से रिपीट कर रही हूँ। पहला फंदा स्टिच से स्लिप करेंगे, दो फंदे सीधे बनाएँगे। सॉरी, पहली सिलाई पूरी सीधी सीधी बनानी है। फर्स्ट रो जैसे हमने यहाँ पे बनाई थी ना पहली सिलाई, वही पहली सिलाई मैं यहाँ पे लगा रही हूँ। तो पूरी सिलाई सीधी सीधी बना के इसे पूरी करेंगे। पहली सिलाई पूरी बना दी है। अब देखिए दूसरी सिलाई उल्टी तरफ से, पहला फंदा स्टिच है, इसे स्लिप करेंगे। इसके बाद पूरी सिलाई उल्टी उल्टी बनाएँगे। पहली सिलाई सीधी तरफ से आएगी सीधी सीधी, और दूसरी सिलाई उल्टी तरफ से आएगी उल्टी उल्टी।
तीसरी सिलाई आएगी सीधी तरफ़ से, थर्ड रो राइट साइड। इस सिलाई को ध्यान से देखिएगा, जैसे हमने पहले बनाया था वैसे ही हमने बनाना है। जो हमने यहाँ पे तीसरी सिलाई बनाई थी उसी को ही रिपीट करेंगे। दो फंदे सीधे बनाएँगे। अब देखिए, जब हम एक बार इसे बुन चुके होते हैं चार सिलाइयाँ, फिर जब हम डिज़ाइन बनाते हैं फिर से आगे, तो देखिए ये बड़ा जो होल दिखाई देगा, इसके बाद हम इसी पे ही, इस होल पे ही हमने चौथी सिलाई पे इस तरह से फंदा बनाना है। इस तरह से जब हम शुरू करते हैं तो पहली सिलाई, जब पहला डिज़ाइन हमारा आता है उस समय ये बड़ा होल नहीं होता है, लेकिन जैसे जैसे हम इसे बनाएँगे ना तो ये बड़ा होल हमारा बन जाएगा। अगली बार से हमने इसी बड़े होल पे सिलाई डाल के फंदा ड्रॉ करना है। इसके बाद दो फंदों पे सिलाई डालेंगे, इस तरह से दो का एक करेंगे ऐसे, फिर से दो का एक करेंगे पीछे से बुनते हुए। पहले फंदे को पलट के रखना है। और अब देखिए यहाँ पे जो ये बड़ा सा होल, बड़ा सा जो ये होल है, इस पे डाल के हम बनाएँगे। अब जैसे जैसे आगे बनाएँगे वैसे वैसे हमने ये होल पे ही हमने फंदे डाल, सिलाई डालनी है, ठीक है। इस तरह से बनाएँगे। फिर से देखिए दो फंदे सीधे, देखिए इस होल पे हम सिलाई डालेंगे इस वाले फंदे पे, और एक बड़ा सा लूप बनाएँगे। इसके बाद दो फंदों का एक फंदा करेंगे यहाँ पे ऐसे, फिर से दो फंदों का एक फंदा करेंगे बैक लूप से बुनते हुए ऐसे, फिर इस वाले होल पे सिलाई डाल के एक बड़ा सा लूप यहाँ पे बनाएँगे। फिर दो फंदे सीधे बनाएँगे, इस बड़े से होल पे सिलाई डाल के इसे ऐसे बनाएँगे इस फंदे को, और दो फंदों का एक फंदा करेंगे। इस फंदे को हमने लूज़ रखना है। दो बार हमने फंदे घटाने हैं बीच में, एक बार दो का एक, फिर एक बार दो का एक, इस तरह से। फिर इस होल पे फंदे सिलाई डाल के एक बड़ा सा फंदा बनाना है। तो इस तरह से करते करते लास्ट में तीन फंदे आएँगे, तीनों को सीधा बनाएँगे। तो देखिए इस तरह से हमारी यहाँ पे थर्ड रो बनेगी। अब देखिए चौथी सिलाई उल्टी तरफ से पूरा उल्टा उल्टा बनाएँगे। बैक साइड से हमने हर बार उल्टा उल्टा बनाना है, सारे फंदे हमने उल्टे उल्टे बनाने हैं। केवल तीसरी सिलाई में हमारा डिज़ाइन आता है जो हम तीसरी सिलाई बनाते हैं। बाकी जो तीन सिलाइयाँ आएँगी वो हमारी सिंपल बुनी जाएँगी, सीधी तरफ से सीधी सीधी और उल्टी तरफ से उल्टी उल्टी। इस तरह से इसे पूरा उल्टा बनाएँगे। ये देखिए मैंने पूरी सिलाई उल्टी उल्टी लगा ली है। सीधी तरफ से ये डिज़ाइन हमारा विजिबल हो गया है, दिखाई देने लग गया है। देखिए इस तरह से ये डिज़ाइन आएगा हमारा। जैसे जैसे हम इसे ज़्यादा बुनेंगे वैसे वैसे ये डिज़ाइन अच्छे से हमारा दिखाई देगा। तो फ्रेंड्स, जो मैंने चार सिलाइयाँ बना के बताई हैं, दो बार मैंने चार चार सिलाइयाँ लगाई हैं, उन्हीं चार सिलाइयों को आप बार बार रिपीट करिएगा। जैसे जैसे आप डिज़ाइन को आगे आगे बनाते जाएंगे वैसे वैसे ये डिज़ाइन हमारा विजिबल होता जाएगा, इस तरह से ये दिखाई देगा। तो ज़रूर आप इसे ट्राई करिए अपने प्रोजेक्ट पे और मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपके प्रोजेक्ट पे ये डिज़ाइन कैसा लगा।
तो अगर आपको डिज़ाइन पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें दोस्तों के साथ और साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब करें। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।